अपने मासूम से चहरे से जीती हैं ये सभी का दिल अपने डांस से करती हैं सभी को घायल अब क्या बिग बॉस में दिखाएंगी अपने तीखे तेवर? वेल यहां हम बात कर रहे हैं तीवी आक्ट्रेस नेहां मर्दा की जो रिपोर्ट्स के मुताबिक दिखाई देने वाली हैं बिग बॉस 15 के घर में तो चलिए जानते हैं इनसे जुड़े कुछ अन्नोन फाट्स नेहा मर्दा का जन 23rd सेप्टेंबर 1985 को वेस्ट बेंगॉल में हुआ नेहा ने अपने करियर की शुरुआत 11 साल के उमर में डांस रियालिटी शो वोगी वोगी में पार्टिसिपेट करके की नेहा शादी शुदा है और उनके पती का नाम आयुश्मान अगरवाल है ये एक अरेंज मैरेज है और फिरहाल नेहा लॉंग डिस्संस रुलेशन्शिप में हैं दोनों की शादी को 10 साल हो चुके है नेहा ने अपना अक्टिंग डेब्यू किया सात रहीगा आलवेस इस शो से लेकिन उन्हें असली पहचान मिली सीरिल बाली का वधू से जहां उन्होंने गहना का रोल निभाया था डोली अर्मानों की इस शो से नेहा की पॉपिडारिटी काफी बढ़ गई और शो में उन्होंने लीड रोल निभाया उनके अपोसिट आक्टर मोहित मलिक थे आपको ये जान कर हरानी होगी कि नेहा ने अक्टरिस बनने की कोई प्लानिंग नहीं की थी लेकिन डांस रियालिटी शो में पार्टिसिपेट करने के बाद उन्हें कुछ प्रडूसर्स ने देखा और तभी उन्हें अक्टिंग ओफ वर्समन में लगे नेहा ने चुलक दिखलाजा सीजन आर्ट में आज वाल्ड कार्ट कंटेस्टेंट एंटर किया वो हाल ही में सीरियल क्यों रिष्टों में कटी बटी में नजर आ रही है नेहा को डांसिंग, स्विमिंग, स्केटिंग का बहुत शोक है उनके फेवरेट आक्टर है सलमान खान और फेवरेट डेस्टिनेशन है लंदिन नेहा ने हाल ही में मदधवुट के बारे में बात की थी उन्होंने कहा था कि जब भी वो मा बनने वाली होंगी सबसे पहले अपने फैंस को बताएंगी वो कमिट्मेंट्स के चलते फिल्हाल नेहा फैमिली प्लानिंग के बारे में नहीं सोच रही है नेहा मर्दा अपने मदरिन लौ के काफी क्लोज है शादी के बाद जब नेहा ने ब्रेक लिया तब उनकी सासु मा ने ही उन्हें आक्टिंग वापस पर्सियो करने के लिए पुश किया इतना ही नहीं उनकी मदरिन लौ उन्हें BMW, जैगवार और Audi as wedding anniversary gift दे चुकी है नेहा दिखाई दे सकती हैं बिग बॉस 15 के घर में जी हाँ रिपोर्ट्स की माने तो नेहा बिग बॉस 15 के लिए लौक की गई हैं और उन्होंने अपने के इंटर्व्यों में ये बताया था कि उन्हें बिग बॉस 15 ओफर हुआ है वेल आप नेहा मर्दा को बिग बॉस 15 के घर में देखने के लिए कितने जादा excited हैं बताईए हमें comment section में and also do like, follow and subscribe to Tele Masala on Facebook, Instagram and YouTube